सो हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम करेंगे Prerequisite Topics का पार्ट थ्री, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे structures का बेसिक जो भी होता है हमारा। Structure uh, क्या होता है हमारा? structure होता है memory block containing more than one elements of similar और डिफरेंट डेटा टाइप्स। ठीक है, structure बेसिकली क्या होता है हमारा? structure एक ऐसा बड़ा सा मेमोरी ब्लॉक होता है जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा डेटा टाइप अलग अलग के उसके अंदर रह सकते हैं। या फिर हम ऐसा बोले जैसे कि हमको कोई ऐसा प्रोग्राम हो या फिर हमको कोई ऐसे प्रॉब्लम के साथ डील करनी पड़ रही है जिसके अंदर हमको किसी चीज़ की इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है, लेकिन वो चीज़ जो है वो दो से तीन डेटा टाइप से बिलोंग करती है। एक एग्जांपल लेके समझते हैं इसको कि हमको किसी स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है। ठीक है, अब उस स्टूडेंट का एक रोल नंबर हो सकता है, उस स्टूडेंट की क्लास हो सकती है, उस स्टूडेंट का खुद का नेम हो सकता है, आ, उसका जेंडर स्टोर उसका जेंडर हो सकता है। तो हमको ये सारे अलग अलग इन्फॉर्मेशन है, लेकिन ये रिलेटेड टू एक स्टूडेंट से ही है ना, तो हमको एक स्टूडेंट से रिलेटेड है तो हमको एक ऐसा कुछ चाहिए, एक मेथड चाहिए, एक प्रोसेस चाहिए जो कि इन सारे डेटा टाइप को जो है मिला के एक इंडिविजुअल जो है इंफॉर्मेशन डिस्प्ले कर सके। तो उसलिए हम structure तो उस चीज़ के लिए हम structure का यूज़ करते हैं। structure क्या करता है, ये दो से तीन अलग अलग डेटा टाइप के डेटा टाइप को मिला के एक सिंगल डेटा टाइप में कन्वर्ट करता है और हमको ये मतलब फैसिलिटी देता है कि हम उस एक डेटा टाइप के अंदर ही अलग अलग डेटा टाइप की जो भी वैल्यूज हमको डालनी है वो हम डाल सकते हैं। तो ठीक है, लैंग्वेज के अंदर हमको एक कीवर्ड यूज करना पड़ता है structure को डिक्लेयर करने के लिए, वो है स्ट्रक्ट कीवर्ड। हमको स्ट्रक्ट कीवर्ड लिखना पड़ता है और साथ में हमको वो जो नया डेटा टाइप बनाना है उसका नाम क्या रखना है हमको वो लिखना पड़ता है। जैसे कि मैं अब बाय चांस स्टूडेंट का इन्फॉर्मेशन स्टोर करनी है मेरे को, तो मैं एक स्टूडेंट नाम का ही डेटा टाइप बना रहा हूँ, स्ट्रक्ट स्टूडेंट। हमको उसके दो ऐसे ब्रेसेस खोलने पड़ते हैं, मतलब जो भी हमको इसके अंदर जितने भी डेटा टाइप की डेटा टाइप की वेरिएबल चाहिए हमको इसके अंदर डिक्लेयर करता है और फिर हमको ब्रेसेस को बंद करना होता है। तो मैंने करा स्ट्रक्ट स्टूडेंट इंट क्लास, इसके अंदर मैं उस स्टूडेंट के कौन सी क्लास में पढ़ता है वो हम इसके अंदर इंफॉर्मेशन डाल सकते हैं। कैर नेम ट्वेंटी मतलब इसके अंदर उस स्टूडेंट के आ, नाम डाल सकते हैं उसका, और फ्लोट मार्क्स के अंदर उस स्टूडेंट के कितने मार्क्स हैं हम वो डाल सकते हैं। ठीक है, उसके बाद ये तो हमने डेटा टाइप बना लिया, लेकिन अब जैसे हम क्या करते हैं, जो हमारा बेसिक डेटा टाइप के साथ हम ये तो हमारा डेटा टाइप होता है, लेकिन उसका एक ऑब्जेक्ट या फिर हम एक वेरिएबल बनाते हैं। तो Uh, क्योंकि ये प्रिमिटिव डेटा टाइप होते हैं इसलिए हम इनका वेरिएबल बनाते हैं। वैसे ही uh, जो हमारे यूजर डिफाइंड, क्योंकि जो हमारा structure होता है यूजर डिफाइंड ही डेटा टाइप होता है, तो उस यूजर डिफाइंड डेटा टाइप को uh, का जब हम वेरिएबल बनाते हैं तो हम उसको ऑब्जेक्ट या वेरिएबल कुछ भी बोलते हैं। तो जब हम इसका वेरिएबल या ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो हमको सी लैंग्वेज के अंदर, सी प्लस प्लस के अंदर थोड़ा डिफरेंट कंसेप्ट होता है। सी लैंग्वेज के अंदर जब भी हम एक structure डिफाइन करते हैं तो हमको उस डेटा टाइप के साथ structure लिखना जरूरी होता है। मतलब जब भी हम इस डेटा टाइप का जहां भी यूज करेंगे तो हमको स्ट्रक्ट स्टूडेंट साथ में लिखना जरूरी है, इसलिए हमने क्या लिखा स्ट्रक्ट स्टूडेंट। ये हमारा पूरा डेटा टाइप का नाम हो गया, मतलब जैसे इंट हमारा डेटा टाइप हो गया और ये एस वन हमारा इस डेटा टाइप का वेरिएबल हो गया या फिर ऑब्जेक्ट हो गया, जैसे कि इंट ए, ठीक है। तो जैसे ये इंट ए का काम यहाँ पे हुआ वैसे ही स्ट्रक्ट स्टूडेंट एस वन का काम हुआ। उसके बाद मेरे को अब इस वाले, अब मेरे पास वेरिएबल तो बन गया, अब ये बड़ा सा वेरिएबल है, इसके अंदर और दो से तीन वेरिएबल्स हमारे एग्जिस्ट करते हैं। मतलब फिजिकली हम देखें तो ये हमारे जैसे रैम है, जब भी structure बनाया तो हमारा ये एक ऐसा स्टूडेंट नाम का वेरिएबल है, उसके अंदर तीन वेरिएबल्स है, एक क्लास नाम जिसके अंदर इंट वैल्यू आ सकती है, एक नेम जिसके अंदर कैरेक्टर्स आ सकते हैं और एक मार्क जिसके अंदर फ्लोट वैल्यू हमारी आ सकती है, ठीक है। तो जैसे ही हमारा ये वेरिएबल बना उसके क्लास के अंदर हमने ट्वेल्व डलवा दिया। हमने मतलब हमको अगर ये जो वेरिएबल है इसके किसी और वेरिएबल को एक्सेस करना है तो हमको उस वेरिएबल या फिर ऑब्जेक्ट का नाम डॉट उसके अंदर कौन से वेरिएबल के अंदर वैल्यू डलवानी है, कौन से वेरिएबल को एक्सेस करना है, तो हमको डॉट डाल के उसके वेरिएबल को एक्सेस करना पड़ता है, ठीक है। वैसे ही हमने कहा S one dot dot marks, तो अब ये इस वेरिएबल के इस अंदर जो वेरिएबल एग्जिस्ट करता है मार्क्स नाम का उसको एक्सेस करेगा और उसके अंदर ये वैल्यू डलवा देगा। तो हमारा क्या दिखेगा हमको अगर हम फिजिकली इसको वो करें सोचें तो एस वन नाम का ऐसा बड़ा सा वेरिएबल होगा, क्योंकि हमने अब इसका नाम एस वन दे दिया और उसके क्लास के अंदर ट्वेल्व आ गया, इसके अंदर फोर्टीन पॉइंट सिक्स नाइन आएगा और नाम के अंदर जो हम नाम डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। ये सिर्फ एग्जाम्पल लिया था, ठीक है। तो बेसिक structure का हमको बस यही पता होना चाहिए। लेकिन एक जो एक्स्ट्रा पॉइंट जो कि data structure के लिए इंपॉर्टेंट वो है क्या कि हमको सेल्फ रेफरेंशियल structure क्या होता है, सेल्फ रेफरेंशियल structure के बारे में हमको पता होना चाहिए एक्चुअली में वो होता क्या है। जैसे कि हमने अपने पिछली वीडियो के पॉइंटर वाले वीडियो में हमने एक स्पेशल प्रॉपर्टी पढ़ी थी पॉइंटर की, क्या थी वो कि एक पॉइंटर को हम जिस डेटा टाइप का डिक्लेयर करते हैं वो उसी डेटा टाइप के ब्लॉक को पॉइंट करने के कैपेबल होता है, है ना। ये हमने वैल्यू प्रॉपर्टी जो है पॉइंटर्स वाले लेक्चर के अंदर पढ़ी थी, आपको अगर नहीं आ, याद तो आप उस वीडियो को दोबारा देख सकते हो और ये समझ सकते हो। तो वही कंसेप्ट हम वो पॉइंटर वाला इस structure के अंदर यूज करेंगे और आ, वो कंसेप्ट को यूज करके हम यहाँ पे क्या देखेंगे, सेल्फ रेफरेंशियल structure हमारे होता क्या actually, structure containing a pointer of same data type capable of pointing to another object of same structure. मतलब इसका मतलब क्या है कि एक structure जो कि खुद के अंदर एक ऐसा पॉइंटर कंटेन करता हो, मतलब अपने डेफिनेशन के अंदर, ये एक्चुअली structure की डेफिनेशन हम बोलते हैं इसको, तो अपनी डेफिनेशन के अंदर वो एक ऐसा पॉइंटर कंटेन कर रहा हो जो कि वो इतना कैपेबल हो कि वो उसी डेटा टाइप मतलब उसी टाइप के structure के और ऑब्जेक्ट्स को पॉइंट करने के कैपेबल हो। जैसा कि मैंने एक स्टूडेंट नाम का यहाँ पे structure बनाया, मैंने कहा कि इन एक उसके अंदर एक रोल नंबर स्टोर हो सकता है और साथ में ना एक मैंने एक पॉइंटर बनाया। और वो पॉइंटर क्या बनाया, मैंने कहा कि वो क्योंकि मेरे को मैंने क्या बोला था कि पॉइंटर हम जिस डेटा टाइप का डिक्लेयर करते हैं वो उसी टाइप के ब्लॉक को पॉइंट करने की कैपेबल होता है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला स्ट्रक्ट स्टूडेंट। स्ट्रक्ट स्टूडेंट क्यों, क्योंकि अब मैं चाहता हूं कि ये अब ये जैसे हम, अगर मैं इंट बनाता हूँ, इंट टाइप का पॉइंटर बनाता हूँ तो इंट के ब्लॉक को पॉइंट करता है। अब मैं चाहता हूँ कि structure को पॉइंट करने के लिए मेरे पास एक पॉइंटर हो, तो एक structure हम बना दिया, तो अब वो जो हमारा पॉइंटर का डेटा टाइप भी तो वो structure ही होना चाहिए ना, क्यों तभी तो वो पॉइंट करना लगेगा उसको, क्योंकि पॉइंटर का हमने प्रॉपर्टी क्या पढ़ी थी कि वो जिस टाइप के ब्लॉक को पॉइंट करना है हमको उसी टाइप का डेटा टाइप डेटा टाइप से उसको डिक्लेयर करना पड़ेगा। इसलिए मैंने क्या करा, स्ट्रक्ट स्टूडेंट नाम का डेटा टाइप को डिक्लेयर करा, स्टार हमारा एज अ पॉइंटर वाला सिंबल हमने वीडियो में पढ़ा था, और नेक्स्ट नाम का एक पॉइंटर बना दिया, ठीक है। तो इस केस में ये वाला जो structure की डेफिनेशन होगी ना मेरी, या फिर हम बोले ये वाला structure जो है मेरा एक सेल्फ रेफरेंशियल structure है। सेल्फ रेफरेंशियल मतलब कि खुद को रेफर करने वाला, ठीक है, मतलब खुद को पॉइंट करने वाला, या खुद को हम खुद खुद के structure, खुद के सिमिलर structure को वो पॉइंट कर सकता है, ठीक है। तो सेल्फ रेफरेंशियल structure हमारे जनरली वो structure होते हैं जो कि एक पॉइंटर कंटेन करे, जो कि खुद के सेम डेटा टाइप या सेम structure के वैल्यू को पॉइंट करने के कैपेबल हो, ठीक है। वही सिमिलर अब ये जो नेक्स्ट नाम का पॉइंटर है ना, ये अदर structure को पॉइंट करने की कैपेबल है, मतलब ये नेक्स्ट पॉइंटर जो है ना, अब ये जो है एक structure का एड्रेस स्टोर कर सकता है। जैसे ये हमारा रैम के अंदर ये structure बन गया था, इसका भी तो कोई एड्रेस होगा, ये चाहे बड़ा इतना बड़ा सा ब्लॉक बना हो हमारा structure का, तो उसका भी तो कोई एड्रेस होगा, और वो एड्रेस हमारा एक पॉइंटर के अंदर ही आ सकता है, ठीक है। पॉइंटर जो कि कैपेबल होता है हमारा एड्रेस स्टोर करने के लिए, लेकिन वो पॉइंटर भी तो तभी उसी मतलब पॉइंटर भी तो तभी एड्रेस स्टोर करेगा जब उसको कुछ डेटा डिक्लेयर होगा, और क्योंकि हमको एक structure का हमको एड्रेस डलवाना है तो हमको उसका डिफाइन भी जो है वो structure ही डिफाइन करना पड़ेगा, उसका डेटा टाइप, इसलिए हमने यहाँ पे उसका डेटा टाइप जो है structure डिफाइन करा, और इस वजह से हमारे ये जो है सेल्फ रेफरेंशियल structure जो है वो कहलाता है, ठीक है। तो बेसिक हमको structure के बारे में यही पता होना चाहिए, और सेल्फ रेफरेंशियल structure हमारा होता क्या है वो हमको बेसिक नॉलेज होनी जरूरी है। बाकी आगे हम अगली वीडियो में करेंगे। आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना।